hello friends, आप सभी का हमारे channel little craft house 15 पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम चीज़ Pavbhaji घर पर बनाना सीखेंगे। यह recipe quick and easy recipe है, तो चलो झटपट इस रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए। फ्रेंड्स, हमने एक बॉल ग्रीन पीस, एक बॉल कॉलीफ्लावर और एक बॉल पोटैटोज़ लिए हुए हैं। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो आप ग्रीन कैप्सिकम भी ले सकते हैं। इन सभी वेजिटेबल्स को हम दो व्हिसल कुकर में देकर उसे अच्छे से स्मैश कर कर एक बाउल में निकाल कर अलग रख देंगे। फ्रेंड्स, इन सभी के साथ हमने एक बॉल चॉप ऑनियन लिया हुआ है, एक बॉल चॉप टमाटोज़ लिए हुए हैं, half bowl chop coriander leaves ली हुई है, एक टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट और दो टेबलस्पून होममेड मसाला लिया हुआ है। अब हमने एक पैन में एक टेबलस्पून ऑयल के साथ दो टेबलस्पून बटर मेल्ट कर लिया है। फ्रेंड्स, हमेशा ध्यान रखें, आप बटर को डायरेक्ट मेल्ट मत कीजिए, आप उसे ऑयल के साथ ही धीमी आंच पर मेल्ट कीजिए। इससे बटर आसानी से मेल्ट हो जाएगा और बटर जलेगा नहीं और उसका स्वाद नहीं बिगड़ेगा। देखिए, अब बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें एक teaspoon ginger garlic paste add करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब हम इसमें एक टीस्पून जीरा ऐड करेंगे। उसी के साथ half teaspoon turmeric powder add कर लेंगे। अब हम इसमें चॉप ऑनियन ऐड कर लेंगे। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ध्यान रखें, गैस की आंच धीमी होनी चाहिए। आप चाहे तो उसे कवर भी कर सकते हैं। जब प्याज अच्छे से पक जाए तो हम इसमें चॉप टमाटोज़ ऐड कर देंगे। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चाहे तो आप इसे ढककर भी पका सकते हैं। जब टमाटो अच्छे से गल जाए तो हम कुछ सूखे मसाले इसमें ऐड कर लेंगे। तो चेक करते हैं। देखिए, अब टमाटोज़ अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक और दो टेबलस्पून होममेड मसाला हमने ऐड कर लिया। अभी हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। जो हमने पकी हुई सब्जियों का स्मैश मिश्रण हमने एक बाउल में साइड में रख दिया था, उसे हमें लेना है। देखिए, वेजिटेबल्स अच्छे से पक गई है, उसे हमने ठंडा कर लिया है बाउल में और अच्छे से स्मैश कर लिया है। अभी यह सब्ज़ी को हमने हमारे मसाले में हम इसे ऐड करेंगे। तो चलो अभी हम इसे ऐड कर लेते हैं। देखिए, अब हम इसमें हमारी पकी हुई सब्ज़ी का मिश्रण हम ऐड कर लेंगे। अच्छे से हमें मिक्स करना है। आँच धीमी ही रखी है, चाहे तो आप इसे कवर भी कर सकते हैं। देखिए, सब्ज़ी तैयार हो गई है। अभी हमने इसमें चॉप कोरिएंडर लीव्स डाल दी। देखिए, अब हमारी Pavbhaji की सब्ज़ी रेडी हो गई है। अब इसे हमने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इस पर एक टेबलस्पून बटर डाल देंगे। उसी के साथ हम कुछ चॉप कोरिएंडर लीव्स भी ऐड कर लेते हैं। अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
और आखिर में अब हम ग्रेटेड चीज़ लेंगे और उसे अच्छे से सजा देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी चीज़ Pavbhaji रेडी हो गई है। अब हम इसे अच्छे से सर्व करेंगे। देखिए कितनी डिलीशियस लग रही है। होममेड cheesepavbhaji रेडी हो गई है। अब हम इसे अच्छे से सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए हमें Pavbhaji के पाव लगेंगे, उसे हम अच्छे से बटर लगाकर रोस्ट कर लेंगे तवे पर और उसे हम एक बाउल में ले लेंगे और उसे सर्व करेंगे अच्छे से। आप इसके साथ चॉप ऑनियन और लेमन स्लाइस अगर पसंद करते हैं तो उसे भी आप सर्व कर सकते हैं। जितनी डिलीशियस दिख रही है उतने भी स्वाद में बहुत ही बढ़िया इसका स्वाद होने वाला है। तो आप इस इजी क्विक रेसिपी को ज़रूर ज़रूर ट्राई करें। देखिए अब हमने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और कुछ Pavbhaji के पाव अच्छे से बटर लगाकर रोस्ट कर लिए। देखिए कितनी स्वादिष्ट दिख रही है, है ना डिलीशियस होममेड रेसिपी। तो आप इस इजी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आगे भी हम और अच्छी अच्छी रेसिपी लेकर आने वाले हैं। अगर आपको हमारा आज का यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल LITTLE CRAFT HOUSE 15 को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे भी हम और अच्छी डिलीशियस रेसिपी लेकर आने वाले हैं। अगर आप और कुछ अच्छी रेसिपी सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट में लिखकर बताएं, हम वही रेसिपी आपके लिए लेकर आ जाएंगे। फ्रेंड्स, आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। आर्ट, क्राफ्ट और डिलीशियस फूड रेसिपी के लिए प्लीज़ हमारे चैनल LITTLE CRAFT HOUSE 15 को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलो रिकैप देखते हैं।